Kese Ho traders, स्वागत है आपका Trading Masters चैनल पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है कि Iq Option से लॉस रिकवरी कैसे करें, और Iq Option से मतलब कि अगर आपका अकाउंट लॉस में तो उसे रिकवर कैसे करें, उसकी मैं आज टिप्स दूंगा। लेकिन टॉपिक से पहले अगर आप नए हो मेरे चैनल पे तो like share comment and subscribe कीजिए, और अर्निंग से पहले अपने पैसे को लर्निंग पे इन्वेस्ट करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो आपको ध्यान देने वाली है, जब भी आप प्लेटफॉर्म्स पे ट्रेड करते हो तो पहली चीज़ कि वो आपके खुद के पैसे होने चाहिए। जो आप लॉस कर रहे हो ना वो आपके खुद के पैसे होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप किसी को टोपी पहना रहे हो, मतलब कि किसी और से पैसा ले रहे हो फिर कि, किसी और को दे रहे हो, उससे पैसा लेके इसमें डाल रहे हो, ऐसा कर रहे हो। मतलब कि सब लोग से आप आधा आधा पैसे लेते जा रहे हो लोगों से और फिर आप इन्वेस्ट कर रहे हो। ये अच्छी चीज़ नहीं है। ऐसे तो आप लॉस करते ही रहोगे, क्योंकि जब तक पैसा आपका नहीं होगा ना तब तक दूसरों के पैसे से आप ट्रेड करोगे ना तो आप लॉस करते ही रहोगे। इसका कोई मतलब कि अंत ही नहीं है, आप लॉस करते ही रहोगे। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखो। दूसरी चीज़, जब भी अकाउंट रिकवर करने का चांस होता है तो आपने लॉस एक दिन में नहीं किया, ठीक है, आपने जितना भी पैसा लॉस किया वो एक दिन में नहीं किया होगा, तो वैसे ही रिकवर रिकवर भी वो एक दिन में नहीं होगा, टाइम लगता है। अगर आपको एक दिन में रिकवर करना है तो, तो आप लॉस पे लॉस करते ही जाओ, कोई मतलब कि उसका अंत नहीं है, और लॉस कर दो। वन थाउजेंड डॉलर कमाने के लिए आप और टू थाउजेंड डॉलर भी लॉस कर सकते हो। ऐसे तो मतलब कि अपना लॉस बढ़ा सकते हो, ये चीज़ भी सही नहीं है। आप जितना लॉस करोगे ना उतना आपको ही नुकसान होने वाला है। ठीक है, तो कभी भी ऐसा मत करो कि अपना पैसा डबल कर रहे हो, मार्टिंगल कर रहे हो, ट्रेड मार रहे हो और फिर लॉस पे लॉस, लॉस पे लॉस होते जा रहे हैं। ये लॉस रिकवरी में हमेशा ध्यान रखो, और एक दिन में लॉस रिकवर नहीं होगा, टाइम लगता है लॉस रिकवरी करने में। ठीक है, फिर आगे एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि ये अकाउंट मैनेजमेंट और सिग्नल से बचो। अगर कोई आपको बोल रहा है मैं आपका पूरा लॉस रिकवर कर दूंगा, मुझे इतना पैसा दो, उनसे बचो, क्योंकि वो क्यों मतलब कि आपसे पैसा लेके ऐसा सब कर रहे हैं। ज़्यादा चांसेस है कि वो आपसे पैसा लेके ब्लॉक मार देंगे। इससे अच्छा है कि लर्निंग पे इन्वेस्ट करो, किसी से सीखो ये चीज़। ठीक है, सीखना बहुत ज़रूरी है, सीखोगे तो लॉन्ग टर्म चलेगा। ठीक है, तो सीख लो ये चीज़ को और फिर अपने दम पे ट्रेडिंग करो। थोड़ा टाइम लगेगा सीखने में, लेकिन आप सीख जाओगे, ये मेन चीज़ है। और कभी भी याद रखो कि जल्दबाजी मत करो इसमें, रिवेंज ट्रेडिंग और ये सब। मार्केट से आप बदला नहीं ले सकते। आप अगर मार्केट से बदला लेने जाओगे तो आप कंगाल हो जाओगे, तो मार्केट से बदला मत लो। ठीक है, आगे एक और चीज़, लेकिन उस पर जाने से पहले अगर आप अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो प्राइस और डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
आगे नेक्स्ट चीज़ जो मैं बोलना चाहूँगा अकाउंट रिकवरी में कि बहुत सारी स्ट्रेटेजी ना यूज़ करें स्टार्टिंग में, ठीक है। अगर आपका अकाउंट लॉस में है ना तो बहुत सारी मतलब कि तरह तरीके की आप यूट्यूब पे देख के स्ट्रेटेजी ना ही डालो तो अच्छा है, क्योंकि उसमें से कुछ काम करेगी कुछ काम नहीं करेगी। अब आपने डाल दी अंदर स्ट्रेटेजी पे पैसे डाल रहे हो डाल रहे हो डाल रहे हो और आप लॉस कर रहे हो, कभी विन कर रहे हो, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। आप लॉस पे लॉस करते जाओ। देखो आप जितना लॉस करोगे ना उससे आपको ही नुकसान होने वाला है। आप लॉस पे लॉस करते जाओगे उसका कोई फ़ायदा नहीं। इससे अच्छा है कि पहले से मतलब कि ध्यान रखो कि इतना पैसा मैं डालूंगा इतना मुझे निकालना है। हमेशा मनी मैनेजमेंट साथ में रखो, ठीक है। हमेशा ये याद रखो कि मनी मैनेजमेंट आपके पास होना ही चाहिए। मनी मैनेजमेंट के साथ ही आपको ट्रेड करनी है। मनी मैनेजमेंट के बगैर कहीं पे भी ट्रेड मत मारो। मनी मैनेजमेंट साथ में रखो और फिर ही अपनी ट्रेड मारो, ठीक है। अब अगली चीज़ अगली चीज़ मैं बोलना चाहूँगा कि ब्लाइंडली ट्रेड मत करो, जुआ मत खेलो, ठीक है। देखो जुआ खेलोगे ना तो कभी ना कभी तो लॉस करने ही वाले हो आप, ठीक है। आज विन कर लिया कल विन कर लिया, लेकिन कभी ना कभी लॉस होगा ही। और आप जितना भी पैसा आपने जुआ से कमाया है वो सारा पैसा आप वापस लॉस कर दोगे। तो यहाँ पे जुआ खेलने से बचो, जुआ मत खेलो, ठीक है। अच्छे से सीखो ये चीज़ को, फिर मनी इन्वेस्ट करो और आगे बढ़ो। अगर जुआ खेलोगे ना तो आप ज़रूर लॉस करोगे आगे जाके। और जैसे मैंने बोला ये इंडिकेटर्स और अकाउंट मैनेजमेंट ये भी बच के रहो। इससे अच्छा है कि मनी को लर्निंग पे इन्वेस्ट करो। ये सब के चक्कर में मत पड़ो क्योंकि ज़्यादा चांसेस है कि और लॉस हो जाएगा आपका और आप और स्कैम हो जाओगे, ठीक है। जितना लॉस किया है उतना और मतलब कि और कोई स्कैम करके चला जाएगा, इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है। तो आज का टॉपिक इतना ही था, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर आपको मेरी one on one coaching class join करनी है तो मेरा टेलीग्राम लिंक और ईमेल डिस्क्रिप्शन में मैं आपकी वन ऑन वन क्लास लूँगा जिसमें मैं सिर्फ आपको ही सिखाऊंगा। मेरे कोचिंग क्लास में करीब 10 क्लासेस होगी, उसमें 6 क्लासेस के बाद आपको मेरे सामने ट्रेड करनी होगी। आपकी मैं लाइव ट्रेडिंग भी देखूंगा, ये चीज़ सिर्फ मैं ही करता हूँ, कोई और नहीं करता। मेरे कोचिंग क्लास की प्राइस है $150। आप गूगल पे जाके लिख सकते हो $150 इंटू I N R, तो आपको इंडियन करेंसी में पता चल जाएगा। अगर आपको मेरा स्टूडेंट का रिजल्ट देखना है तो टेलीग्राम चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन में, Trading Masters का ऑफिशियल चैनल ज्वाइन करना है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। Thank you, God bless you all and have a successful trading.